England versus South Africa के बीच में ये मैच नंबर 45 जो कि खेला जाएगा वर्ल्ड कप का सेंट लूसिया के विकेट पे। ये सेंट लूसिया का विकेट बिहेव कैसा करता है और इस पिच पे किसको लेना चाहिए, किसको नहीं लेना चाहिए, कौन रिस्की पिक्स रहेंगे, कौन सेफ पिक्स रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस कौन रहेंगे, मस्ट have picks कौन रहेंगे कौन रहेंगे और किसको रिस्क लेके ले सकते हो। ऐसी बहुत सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको दिया जाएगा जो आपकी बहुत हेल्प करेगा आपकी खुद की अपनी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम बनाने में। तो खुद से अपनी टीम बनाना सीखना चाहते हो ना, बहुत सही वीडियो पे आए हो, कोई हवाबाजी नहीं, लॉजिकल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, देखोगे तो खुद समझ जाओगे। तो कोशिश करो वीडियो लाइक से स्टार्ट करें। ये जो मैच है वो सेंट लूसिया के ग्राउंड पे खेला जाएगा। जीरो परसेंट रेन के चांसेस हैं। वैसे यहाँ का वेदर थोड़ा अनप्रिडिक्टेबल भी रहता है। रात आठ बजे भारतीय टाइम अनुसार ये मैच स्टार्ट होगा। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, ये पिच कैसा बिहेव करती है। देखो ये जो पिच है ना, कैरेबियन साइड का वन ऑफ द ऐसा विकेट है जहाँ पर रन्स बनते हुए दिखते हैं, अदरवाइज मैक्सिमम विकेट यहाँ के लो एंड स्लो रहते हैं। ठीक है, एक चीज़ ध्यान रखो, ओवरऑल स्टैट्स, और मैं अभी आपको अलग अलग स्टैट्स दिखाऊंगा। ये पहले ओवरऑल देखो, 18 मैचेज में 160 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर। सीपीएल 2023 पाँच मैच में से दो ही हुए थे, तीन नो रिजल्ट बारिश के चलते। दो मैच में 194 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, 162 सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर, स्पिन को 13, पेसर्स को 16, यानी बल्लेबाजों को अच्छा दिख रहा है यहाँ पे। अभी तक यहाँ चार मुकाबले खेले जा चुके हैं। चारों मुकाबलों में जो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है 193, सेकंड इनिंग का 157, स्पिन को 19, पेसर्स को 25। यहाँ पे भी बल्लेबाजों का एक्स्ट्रा एडवांटेज ये रहे वो चार मैच, हर मैच में 180 प्लस बनाए, दो मैच में तो दो दो सौ भी गया है। तो यहाँ पे ना रन्स बनाना उतना कठिन नहीं है, यदि खुद बल्लेबाज खराब खेले तो कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि फिर वहाँ पे कोलैप्स करेंगे वो लोग। अब देखो इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका की टीम है, उनके पास पोटेंशियल है, ऐसे बल्लेबाज ऐसे बल्लेबाज हैं जिनके पास पोटेंशियल है जो बैटिंग विकेट पे अच्छा खेले। तो आप ये मान के चलो कि रन्स बनते हुए दिख सकते हैं अनटिल एंड अनलेस कि खुद बल्लेबाज खराब ना खेले। ठीक है, बाकी आफ्टर टॉस पिच कैसी रहेगी, आ, कैसी दिख रही है, वो सारी चीज़ें मैं टेलीग्राम पे कन्वे करूँगा फ्री में। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ और जुड़ जाओ। अब देखो इंग्लैंड की टीम की बात करेंगे, पाँच मैच खेले, तीन जीते हैं, एक हारे, एक no result. England South Africa की पाँचों पाँचों मैच जीती है। यहाँ पर एक लेफ्ट हैंडर है मोइन अली, यहाँ पर एक लेफ्ट हैंडर है क्विंटन डिकॉक और डेविड मिलर दूसरे लेफ्ट हैंडर हैं। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे इंग्लैंड की टीम की playing eleven with recent score and important player. पहले इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर देखो, Phil Salt, Jos Buttler, Moeen Ali, Sam Curran, Jofra Archer, Adil Rashid, Topley and Mark Wood. Form देखो, इनके बैटर्स का फॉर्म देखो काफ़ी अच्छा है। Phil Salt 87 last match में, उससे पहले यहाँ पे फ्लॉप रहे थे, बट उससे पहले आईपीएल भी अच्छा गया था इनका। बटलर ठीक ठाक फॉर्म में है, खराब फॉर्म में नहीं है। मोइन अली ने लास्ट मैच में प्रमोशन मिला, तेरह रन प्लस एक विकेट। बेस्टो ने यहाँ इकतीस या अड़तालीस रन नाबाद, काफ़ी अच्छी टच में दिखे। ब्रुक की बैटिंग नहीं है, अदर उससे पहले अदरवाइज उससे पहले फोर्टी सेवन किया हुआ है नाबाद। लिविंगस्टन को ज़्यादा मौके मिले नहीं, लास्ट मैच में बॉलिंग से विकेट मिला और बॉलिंग से बॉलिंग मिला, एक विकेट निकाला। और सैम करन अभी तक कुछ खास नहीं किया, एक मैच में एक विकेट, एक मैच में wicketless. Jofra Archer decent performance करके जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट तो रहेंगे, डेथ में आते हैं। आदिल रशीद, इन्होंने भी डिसेंट ही परफॉर्मेंस किया है इस मैच में, चार विकेट, बाकी डिसेंट सा परफॉर्मेंस है। टॉपली लास्ट तीन मैचेस से विकेटलेस गए हैं। मार्क वुड लास्ट चार मैचेस में देखो, एक मैच में तीन विकेट, बाकी तीन मैच में फ्लॉप। तो बॉलिंग से इनकी टीम का अच्छा फॉर्म नहीं है, लेकिन बैटिंग से अच्छा फॉर्म दिख रहा है। अब मस्ट पिक कौन है इनकी टीम से जो आपकी टीम में होंगे ही होंगे? दो बैटर ऐसे बैटिंग विकेट पे, फिल सॉल्ट और जॉस बटलर, इनको ना आप लेके जाओ। इसके बाद इफ़ इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करती है तो Jofra Archer must have pick. ये तीन इंपॉर्टेंट प्लेयर तो रहेंगे रहेंगे आपकी टीम में। बाकी देखो मोइन अली की इंपॉर्टेंस कब बढ़ेगी, बेस्टो कब इंपॉर्टेंट रहेंगे, Sam Curran, Topley, Mark Wood, Adil Rashid, इन सबकी इंपॉर्टेंस है, लेकिन सिचुएशन वाइज है, आगे डिस्कस करेंगे। अभी ये तीन इंपॉर्टेंट प्लेयर है, चाहे कोई भी नहीं हो, इनको अपनी टीम में रख के जा सकते हो, ठीक है, और रखना ही रखना है स्मॉल लीग अगर आप खेल रहे हो तो। बाकी इनके टीम से जो पावर प्ले के गेंदबाज है ना, टॉपली, आर्चर और मार्कवुड, डेथ में आर्चर, सैम करन और मार्कवुड आए थे लास्ट मैच में, कभी कभी टॉपली भी आपको दिख सकते हैं डेथ में, ठीक है। इनकी टीम से देखो टॉपली, आर्चर, सैम करन और मार्कवुड और आदिल रशीद, ये पांच मेन गेंदबाज है। सैम करन ओवर शेयर कर सकते हैं और किसके साथ शेयर करेंगे, मोइन अली, यदि सामने लेफ्ट हैंडर है तो एक ओवर लिविंगस्टन को भी मिल सकता है, तो ये लोग शेयर करने वाले गेंदबाज हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। टॉपली अगर बहुत महंगे साबित हो रहे हैं तभी शेयर करेंगे, और शेयर किसके साथ करेंगे, मोइन अली और लिविंगस्टन, आजकल थोड़े ज़्यादा महंगे साबित हो रहे हैं तो थोड़ा ध्यान देना। Will Jacks और जॉर्डन खेल नहीं रहे, खेलते तो इनका रिसेंट परफॉर्मेंस देख देख सकते हो। ये प्लेयर वाइज स्टैट्स है, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा, डिटेल में आपको समझना पड़ेगा। तो जैसे मान लो सैम करन है, लेफ्ट हैंड बैटर है, left hand left hand fast medium गेंदबाज, छियालीस मैच के अट्ठाईस इनिंग में दो सौ साठ रन, तेरह का एवरेज, एक सौ उन्नीस का स्ट्राइक रेट, एक बार पचास किया है, छियालीस मैच के छियालीस इनिंग में उनचास विकेट है, तो ये ध्यान रखना। इस तरीके से आप हर एक प्लेयर का स्टैट्स पढ़ सकते हो। आगे हम सबके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, कौन कब अच्छा पिक है नहीं है, तो आप समझ जाओगे। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा और बिल्कुल फ्री है, तो फटाफट जाओ जुड़ जाओ, देर किस बात की है। और एक ही तरीका है जुड़ने का, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में जो लिंक मिलेगा ना उसी से जुड़ना, ठीक है। अब Real11 पर साइन अप नहीं किया है तो कर लो, ये भी मैं आपको बोलता हूँ, लेकिन आप लोग करते नहीं हो, मानते नहीं हो। यहाँ पर एंट्री फीस बहुत कम लगती है अदर प्लेटफॉर्म के कंपेरेटिवली, अगर आप जाके कंपेयर भी करोगे तो पता चलेगा। यहाँ पर आपका टीडीएस जो हर ऐप पे लगता है विनिंग पे थर्टी परसेंट जब आप विड्रॉल करते हो तो यहाँ नहीं लगेगा, कभी कभार की बात है, जैसे अभी आईपीएल में ऑफर आया था टीडीएस नहीं लग रहा था, ऐसे ही यहाँ पे ऑफर आते रहता है तो उससे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। प्लस यहाँ पे अगर आप गेमिंग में एक्सपर्ट हो तो ओपिनियन ट्रेडिंग पे भी येस और नो पे पैसा जो है कमा सकते हो आंसर दे के। अगर आपको लूडो वगैरह आपको गेमिंग गेमिंग स्किल्स अच्छी है तो आप अच्छा खासा गेम खेल के भी पैसे अर्न कर सकते हो। तो अच्छे खासे यहाँ पर ऑप्शन है आपके पैसे कमाने के लिए, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके साइन अप कर लो।
अब देखो साउथ अफ्रीका की टीम की बात करेंगे, उससे पहले यार देखो वीडियो बनाने में ना थोड़ा सा स्किल लग जाता है, मेहनत लग जाता है। तो अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने मिल रहा हो ना तो लाइक कमेंट ज़रूर कर दिया करो और एक शेयर ज़रूर कर दिया करो। मैं आपसे कुछ नहीं मांग रहा हूँ, कभी पैसे नहीं मांगे, बस यही है कि एक लाइक कर दिया करो, एक शेयर कर दिया करो। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आ रहा तो कमेंट सेक्शन खुला है, अपनी फीडबैक दे सकते हो, जो भी चीज़ है कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, ठीक है। तो जाओ कुछ तो रिएक्शन करो, आप वीडियो देख लोगे, मुझे कुछ बोलोगे नहीं तो मुझे समझ में कैसे आएगा कि मेरे एफर्ट कैसे लग रहे हैं। तो प्लीज़ ये फीडबैक्स या फिर लाइक और शेयर शेयर ज़रूर किया करो अपने फ्रेंड के पास जो फैंटेसी खेलता हो, ठीक है। साउथ अफ्रीका की टीम में Quinton de Kock, Markram, David Miller, Klaasen, Marco Jansen, Rabada, Nortje और तबरेज़ शम्सी, ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। फॉर्म देखो तो क्विंटन डिकॉक लास्ट पाँच मैच में से चार में फ्लॉप, एक मैच में चले। रीजा हेंड्रिक्स ये मैच में 43, बाकी फ्लॉप। मार्करम की बात करें, ये भी बल्ले से फ्लॉप हुए हैं लेकिन यहाँ 46 कर डाला। और डेविड मिलर यहाँ वाले एक मैच में अच्छा किया, यहाँ 29, बाकी ये भी दो मैचेस से फ्लॉप। हेनरिक क्लासेन ने यहाँ 36 और यहाँ 46 किया है, अच्छा किया है, नाबाद थे। टी स्टब्स लास्ट दो मैचेस से नाबाद गए, पहले ये टू डाउन आ रहे थे, अभी जो है ये छठे नंबर पे आ रहे हैं। उसके बाद मार्को एंसन ये वाले मैच में दो विकेट, बाकी फिर विकेटलेस गए। महाराज ने डिसेंट परफॉर्मेंस किया, लास्ट दो मैच में चार विकेट है, यहाँ पे विकेटलेस है। इसके बाद रबाडा ने थोड़ा सा रह रह के विकेट निकाला है, लेकिन निकाला है गुच्छे में। और नॉर्किया की बात करें, इन्होंने हर एक मैच में विकेट निकाला है। तबरेज़ शम्सी चार मैच में एक विकेट, सॉरी दो मैच में पाँच विकेट निकाला है। तो बॉलिंग से इनकी टीम अच्छी टच में दिख रही है, बैटिंग से थोड़ा लड़खड़ाया हुआ है। इनकी टीम से मस्ट पिक की बात करें तो विकेट कीपिंग को देखते हुए क्विंटन डिकॉक, उसके बाद यहाँ पे हेनरिक क्लासेन, इनके रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं, इवन तो क्विंटन डिकॉक के भी आगे अभी दिखाऊंगा। यहाँ से ना आप नॉर्किया को कोई भी इनिंग में फॉर्म देखते हुए लेके जा सकते हो। तो यहाँ से ये तीन प्लेयर, वहाँ से वो तीन प्लेयर, ये छः प्लेयर आप अपनी टीम में ज़रूर रखें, ठीक है। बाकी के जो प्लेयर्स हैं लाइक किसको कब लेना है नहीं लेना है, वो हम अभी आगे डिस्कस करते हैं, ठीक है। सिचुएशन वाइज जैसे T Stubbs, Marco Jansen, Rabada, Shamsi, ये लोग कब इंपॉर्टेंट रहेंगे आगे देखते हैं। अब Marco Jansen, के Rabada, Aiden Markram power play के गेंदबाज है। एडेन मार्करम तभी जब सामने लेफ्ट हैंडर रहेंगे तब, अदरवाइज नहीं। Rabada, Marco Jansen, Nortje power play के डेथ के गेंदबाज रहेंगे। इनकी टीम से ना मार्करम को छोड़ दो तो बचे जो पांच गेंदबाज या चार चार ओवर डालते हैं, जरूरत पड़ती है सामने लेफ्ट हैंडर टिके हुए हैं तो एक आध ओवर मार्करम डालते हुए दिख सकते हैं, अदरवाइज नहीं, ठीक है। साउथ अफ्रीका प्लेयर्स के स्टैट्स है, हर एक प्लेयर का स्टैट्स देख सकते हो, जैसे मैंने अभी इंग्लैंड के दिखाए, ठीक है। डिटेल में आपको दिख जाएगा। और रिसेंट स्कोर जो है ये तो पुराने वाले हैं, जो न्यू वाला है इस टूर्नामेंट का वो मैंने अभी स्कोर कार्ड के साथ दिखा दिया, तो ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी। अगर कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो उसका स्टैट्स आप डिटेल में पढ़ सकते हो, और आगे हम लोग बात करेंगे ही करेंगे। अभी के लिए ओवरऑल दोनों टीमों के बीच में पच्चीस बार मुकाबले हुए, इंग्लैंड ने बारह बार, साउथ अफ्रीका ने बारह बार, एक बार नो रिजल्ट, ठीक है। ये दोनों टीम की रैंकिंग देख सकते हो, लगभग ये आगे पीछे है। अब हेड टू हेड रिकॉर्ड देखते हैं। देखो ये इंग्लैंड की टीम का रिकॉर्ड है, head to head against South Africa और ये वेन्यू पे, ठीक है। तो देखोगे तो बटलर का बत्तीस का एवरेज है, बेस्टो का चौवालीस का एवरेज है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, इस ग्राउंड पे एक सौ सोलह का एवरेज है। फिल सॉल्ट ने एक मैच खेला सत्तासी बनाया, लास्ट मैच की बात है, और वही लास्ट मैच में बटलर ने पच्चीस बनाया, तो ये तो लास्ट मैच के रिकॉर्ड है इनके।
और देखो यहाँ पर सात का एवरेज है सैम करन का छः मैच में तीन, मोइन अली का ग्यारह मैच में नौ, इक्कीस का एवरेज है। आर्चर का तीन मैच में दो, मार्क वुड का पाँच मैच में छः और पंद्रह मैच में ग्यारह आदिल रशीद का। क्रिस जॉर्डन का सत्रह मैच में सत्रह विकेट है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना थोड़ा सा। बाकी आ, अगर साउथ अफ्रीका टीम की बात करें तो हेड टू हेड और वेन्यू, हेड टू हेड यानी अगेंस्ट इंग्लैंड, वेन्यू यानी इस ग्राउंड पे। तो देखो क्लासेन छब्बीस का एवरेज है और अगेंस्ट इंग्लैंड और इस ग्राउंड पे इकहत्तर का। ऐसे ही डिकॉक अट्ठाईस का एवरेज है एंड इस ग्राउंड पे चौवन का एवरेज है। इसलिए मैंने इन दोनों का हेड टू हेड, इसलिए मैंने इन दोनों को मस्ट पिक बोला है। बाकी स्टब्स ने तीन मैच खेले, अड़तालीस की एवरेज से रन बनाए, रीजा हेंड्रिक्स पच्चीस, मार्करम एक सौ तीन रन दो मैच में, दो मैच में एक विकेट। डेविड मिलर का फॉर्म अच्छा नहीं है, रिकॉर्ड भी अच्छा नहीं दिखा, इक्कीस का एवरेज है, लेकिन इस ग्राउंड पे छः मैच छः इनिंग में एटी फोर की एवरेज से एक सौ अड़सठ रन बनाया है। हालांकि इसमें काफ़ी not out गए हैं, ये सी पी एल वगैरह खेले हैं ना। रबाडा आठ मैच में दस और तबरेज़ शम्सी का देखो बारह मैच में सोलह। बाकी नॉर्किया और महाराज का डिसेंट सा रिकॉर्ड है। थोड़ा सा प्लेयर बैटल देखो यहाँ पर, तो फिल सॉल्ट को तबरेज़ शम्सी ने बीस गेंदों में दो बार, बटलर को नॉर्किया ने 59 गेंदों में दो बार, रबाडा को 48 गेंदों में दो, दो बार रबाडा ने आउट किया बटलर को। लेकिन देखो बटलर ने रन्स भी किए हैं, कप्तानी के बेस्ट मटेरियल नजर आ रहे हैं। मोइन अली को शम्सी ने 22 गेंदों में दो बार आउट किया, शम्सी यहाँ पे भी है, शम्सी यहाँ पे भी है। बेस्टो को शम्सी ने पैंसठ गेंदों में दो बार लेकिन रन्स किए हैं। रबाडा को 40 गेंदों में दो बार विकेट देकर चौवन रन किए। इन्होंने विकेट तो दिया लेकिन रन्स भी किए हैं बेस्टो ने, इसलिए इस मैच में बेस्टो अच्छे पिक हो सकते हैं। बाकी लिविंगस्टन तबरेज़ शम्सी के सामने तेईस गेंदों में तीन बार आउट हुए हैं, तो तबरेज़ शम्सी का नाम यहाँ पे आपको कॉमन दिख रहा होगा। अब आते हैं हम लोग यहाँ पर साउथ अफ्रीका के, देखो क्विंटन डिकॉक टॉपली की चौंतीस गेंदों में चार बार पचास रन किए हैं, आर्चर की तीस गेंदों में दो बार, आदिल रशीद की चालीस गेंदों में दो बार, जॉर्डन की बाईस गेंदों में तीन बार। सबके सामने स्ट्रगल किया लेकिन रन भी किया है और ये विकेट बल्लेबाजी के लिए अच्छा है तो हो सकता है अच्छा खेल जाए। तो ये चीज़ें फिर उतना मैटर नहीं करती हैं, थोड़ा सा स्विंगिंग कंडीशन रहा तो टॉपली परेशान कर सकते हैं, बस ये दिक्कत है। बाकी नीचे यहाँ पर कोई खास है नहीं। हाँ, मार्करम को जोफ्रा आर्चर ने चौदह गेंदों में दो बार, वहाँ पे भी जोफ्रा आर्चर है, यहाँ पे भी जोफ्रा आर्चर है। डेविड मिलर मोइन अली के सामने छत्तीस गेंदों में दो बार, थोड़ा सा स्लो खेले इनके सामने। यहाँ पे भी फिर जोफ्रा आर्चर आ गए। क्लासन को सैम करन ने एक बार, आदिल रशीद ने छियालीस गेंदों में तीन बार, लेकिन एटी फोर की ये भी हैं। तो आदिल यहाँ पे जोफ्रा आर्चर का नाम और वहाँ पे तबरेज़ शम्सी का नाम आपको दिखा, इसलिए उन दोनों को भी मैंने स्पेशली जोफ्रा आर्चर को मस्ट पिक बोला था। बाकी अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ से। तो देखो Jos Buttler must pick तो है ही है, रिकॉर्ड भी शानदार है और इस मैच में हो सकता है बड़ा स्कोर भी आ जाए, कीपिंग बैकअप भी। क्लासन का भी रिकॉर्ड शानदार है, चाहे हेड टू हेड चाहे वेन्यू, फॉर्म भी अच्छा है। कोई भी नहीं हो मैं इनको सजेस्ट करूंगा लेके जाओ, स्पेशली इन फर्स्ट बल्लेबाजी। क्विंटन डिकॉक का वैसे तो फॉर्म उतना स्टेबल नहीं दिखा है पिछले कुछ महीनों से, आईपीएल भी अच्छा नहीं गया, ऐसे टी ट्वेंटी भी अच्छा नहीं गया था, उसके बाद अभी यहाँ पे भी लास्ट पाँच मैच में से चार में फ्लॉप, एक में परफॉर्म किया है, लेकिन रिकॉर्ड शानदार है, कीपिंग बैकअप है, लेके जा सकते हो, बैटिंग के लिए अच्छा विकेट है। हालांकि सामने रीस टॉपली के सामने थोड़ा स्ट्रगल करते हैं स्विंगिंग कंडीशन में, लेकिन यहाँ पर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि बैटिंग के लिए ठीक विकेट है तो ये अच्छा खेल जाए। फिल सॉल्ट का फॉर्म काफ़ी अच्छा है आईपीएल से ही, इसलिए ये भी मस्ट पिक। तो ये चारों के चारों आपकी टीम में होंगे ही होंगे। जॉनी बेस्टो मस्ट पिक रहेंगे। मस्ट पिक तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन एक अच्छे पिक। रीज़न क्या है देखो, क्योंकि इनका फॉर्म शानदार है, फॉर्म शानदार क्या ठीक ठाक है।
रिकॉर्ड अच्छे हैं, चाहे इस ग्राउंड पे चाहे इस टीम के अगेंस्ट, ठीक है। और तबरेज़ शम्सी और रबाडा जैसे बॉलर्स को विकेट तो दिया है, लेकिन अच्छी स्ट्राइक रेट से रन्स भी किया है और बैटिंग के लिए अच्छा विकेट है, तो इसलिए मैंने इनको ले लिया। डेविड मिलर का फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है, दो लास्ट मैच में टू डाउन आए थे, प्रमोट हुए थे, हो सकता है टीम इनको प्रमोट भी कर दे और ये ट्रंप पिक का काम करेंगे क्योंकि ये कम गेंदों में ज़्यादा रन बना के चले जाते हैं। लेकिन इस टीम के अगेंस्ट भी उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है और थोड़ा फॉर्म कंसर्न है, इसलिए मैंने छोड़ दिया है। लेकिन ट्रंप पिक के तौर पर लेके जा सकते हो क्योंकि बेस्टो ना हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, इसलिए मैंने इनको ले तो लिया लॉजिकली विकेट को देखते हुए, लेकिन ये रिलायबल नहीं रहते हैं। Will Jacks खेल नहीं रहे। हैरी ब्रुक को ग्रैंड लीग्स में ट्राई करना, पता नहीं बल्लेबाजी आए या ना आए, और आए भी तो थोड़ा सा ये ना लेग स्पिन को अच्छा नहीं खेल पाते, रिस्ट स्पिन को अच्छा नहीं खेल पाते, सामने जो है तबरेज़ शम्सी है। टी स्टब्स को जरूर रिस्क पे ले लेना अगर आप हेनरिक क्लासेन को नहीं ले रहे हो और डेविड मिलर को नहीं ले रहे हो, क्योंकि ये दो लास्ट दो मैचेस में नॉट आउट गए हैं और अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, आईपीएल में अच्छी फॉर्म में थे, ठीक है। तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना, इवन तो स्मॉल लीग में भी कर सकते हो अगर आप क्लासेन और डेविड मिलर को नहीं ले रहे हो तो, किसी एक को भी नहीं ले रहे हो उनमें से। तो रीजा हेंड्रिक्स को इस टीम के अगेंस्ट 25 का एवरेज है, फॉर्म अच्छा नहीं है, कंसीडर कर सकते हो अगर आप थोड़ा अलग करना चाहो कुछ तो, बट रिस्की रहेंगे क्योंकि करंट फॉर्म अच्छा नहीं है। टकेट रिकल्टन खेल नहीं रहे। यहाँ पे मार्करम ठीक ठाक पिक रहेंगे, मस्ट पिक नहीं, क्योंकि लास्ट मैच में ही अच्छा स्कोर किया, उससे पहले ये भी कुछ खास नहीं कर पाए थे बल्ले से और गेंदबाजी ज़्यादा मिल नहीं रही है। एक दो ओवर की इन्होंने की है, इसमें एक विकेट निकाला था, लेकिन इस मैच में शायद उतनी ज़्यादा गेंदबाजी ना करें, शायद ना भी करें, ये भी चीज़ हो सकता है। मैंने एज बेटर ले लिया है क्योंकि रिलायबल प्लेयर है, थोड़े बहुत फॉर्म अच्छा नहीं है। मोइन अली मेरे लिए एक डिसेंट पिक रहेंगे और हो सकता है मैं आफ्टर टॉस इनको लेकर चले जाऊँ, किसकी जगह, सैम करन की जगह, ठीक है। अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगी तो, फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करेगी तो सैम करन डेथ में आएंगे और बल्लेबाजी भी आ सकती है। हालांकि सैम करन का भी कोई खासा फॉर्म नहीं है और ना इस टीम के अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड है, बट थोड़ा रिस्क पे ले लिया क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों आ सकता है, दोनों एक स्ट्रॉन्ग टीम है, कोई एक वीक और कोई एक स्ट्रॉन्ग नहीं है, दोनों ही इक्वली स्ट्रेंथ है, तो हो सकता है बैटिंग बॉलिंग से परफॉर्म करता है। सेम सिमिलरली मार्को यानसन का भी फॉर्म अच्छा नहीं है, बट वही चीज़ बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, इसलिए टीम में लिया है। अदरवाइज मैं मोइन अली को लेके चले जाऊँ चले जाऊँगा सैम करन की जगह। लिविंगस्टन एक ओवर डालते हैं और विकेट निकाल के लेके चले जाते हैं, लेकिन बल्ले से इनका फॉर्म अच्छा नहीं है तो मैं ज़्यादा सजेस्ट करूँगा नहीं। बॉलिंग से देखो नॉर्किया, जोफ्रा आर्चर, जिनको मैंने मस्ट पिक बोला, इनको तो मैंने लिया ही है क्योंकि अभी तक एक भी मैच में विकेटलेस नहीं गए। जोफ्रा आर्चर का भी रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, तो डेट्स वाई मैंने लिया हुआ है। शानदार नहीं है, मतलब कुछ एक बल्लेबाजों को आउट किया हुआ है, ठीक है, शानदार नहीं है, तीन मैच में दो विकेट है आई थिंक, बट चार ओवर कर रहे हैं, डेथ में आते हैं, इंपॉर्टेंट बॉलर है अपनी टीम के, डेट्स why. Rabada, इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, आठ मैच में दस विकेट है अगेंस्ट इंग्लैंड, आप चाहो तो लेके जा सकते हो, स्पेशली इन फर्स्ट गेंदबाजी, तब डेथ में आएंगे, कभी कभी डेथ में नहीं भी आते हैं, ये भी चीज़ हो जाती है। मैंने शम्सी को लिया है क्योंकि शम्सी का रिकॉर्ड शानदार है अगेंस्ट इंग्लैंड, काफ़ी बल्लेबाजों को परेशान करते हैं, डेट्स वाई मेरी टीम में है, लेकिन ये बल्लेबाजी विकेट है तो हो सकता है पिटाई हो जाए, स्पेशली फर्स्ट इनिंग में, तो मैं फर्स्ट इनिंग में इनको छोड़ के रबाडा को लेकर जा सकता हूँ। अभी के लिए इनको लिया। राशिद एक डिसेंट पिक रहेंगे फर्स्ट इनिंग या सेकंड इनिंग, थोड़ा सा ये बैटिंग विकेट पे ना उतने विकेट टेकिंग नहीं रहते, लेकिन फिर भी स्पिनर एक्सपीरियंस्ड वाले हैं तो सेकंड इनिंग में आप रिस्क लेकर ले सकते हो। महाराज एक decent pick on an average एक विकेट कभी कभी गुच्छे में लेके चले जाते हैं, बट मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर नहीं रहा हूँ इस विकेट पर।
मार्क वुड और टॉपली अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी करे तो रिस्क ले लेना, दोनों का फॉर्म काफ़ी ख़राब चल रहा है, विकेट ले जाते हैं, रन खाते हैं, ओवर भी कट जाते हैं, लेकिन अगर इनमें से कोई विकेट लेता है ना तो गुच्छे में विकेट लेगा, ये ध्यान रखना। तो ग्रैंड लीग्स में ना आप फर्स्ट इनिंग में इन दोनों में से किसी को भी ट्राई कर सकते हो या दोनों को भी। जो स्मॉल लीग में रिस्क टेकर्स हैं वो इनको ट्राई कर सकते हैं फर्स्ट गेंदबाजी में, अदरवाइज करंट फॉर्म देखते हुए थोड़े से डिसेंट पिक। देखो कप्तानी मैंने बटलर, वाइस कप्तानी मैंने डिकॉक को दिया, हो सकता है मैं वाइस कप्तानी चेंज कर दूँ अपना। अभी के लिए फिल सॉल्ट मुझे एक अच्छे ऑप्शन दिख रहे हैं, लेकिन आफ्टर टॉस थोड़ा condition, pitch condition, toss update, ये सब चीज़ें देखते हुए शायद मैं चेंज कर दूँ। आ, देखो अभी क्या होता है, ठीक है। आ, यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि आप सैम करन की जगह कब चेंज कर सकते हो। यहाँ पर जो है आप मार्को एंसन को नहीं लेना चाहते हो तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बॉलर रबाडा को लेके जा सकते हो, चूँकि इनकी बैटिंग एडवांटेज देखते हुए मैंने लिया, अदरवाइज इनकी जगह पर रबाडा को लेके जा सकते हो या फिर तबरेज़ शामसी की जगह पे भी रबाडा को ले सकते हो। मार्क वुड को, टॉपली को कब लेके जा सकते हो, आदिल रशीद को कब लेके जा सकते हो, सब वीडियो में एक्सप्लेन किया है। बस आपको आफ्टर टॉस की अपडेट का पता होना चाहिए, फिर अकॉर्डिंगली आप टीम बना सकते हो। और आफ्टर टॉस की अपडेट फ्री में हम टेलीग्राम पे देते हैं, बिल्कुल फ्री है, टेलीग्राम से भी जुड़ना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, जाओ और जुड़ जाओ, ठीक है। तो जब वहाँ जुड़ जाओगे तो आप लोग को सारी अपडेट मिल जाएगी, आप खुद से अपनी स्मॉल लीग की टीम बना पाओगे। और ये अप टू पच्चीस मेंबर तक की टीम है, थोड़ा रिस्क लेना है ना तो ग्रैंड लीग की टीम में तो देखो मैं एक डेमो टीम आपको दिखा रहा हूँ। ये कुछ प्लेयर्स हैं, Reeza Hendricks, Harry Brook, David Miller, Adil Rashid और मार्क वुड, इसके बाद तबरेज़ शामसी और टॉपले। जैसे मैंने यहाँ पे शामसी को लिया, मार्क वुड को लिया, रशीद को लिया है, मोइन अली है, मार्को एंसन, टी स्टब्स है, रीजा हेंड्रिक्स है, इनको मैंने डिफरेंशियल पिक के तौर पे और मार्करम को मैंने वीसी कर दिया, कैप्टन मैंने फिल सॉल्ट को कर दिया, डिकॉक को ड्रॉप कर दिया। तो ये जो ऑप्शन है इन पे कैप्टन वाइस कैप्टन और इनको एज प्लेयर रोटेट करो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, एक सही डायरेक्शन में मैच को रीड करते हुए। तो अगर आपका थोड़ा सा भी लक ने साथ दिया ना, आपने अपनी स्किल्स पे काम किया, तो आपका पक्का कहीं ना कहीं अच्छा रैंक आएगा अगर थोड़ा सा भी लक ने साथ दे दिया। लक फैक्टर बहुत लगता है, इसलिए मैं इसकी आपको टीम तो नहीं दे सकता एग्जैक्टली कि ये रैंक वन की टीम है, बट ये है स्मॉल लीग की टीम में अपना बेस्ट दिया है। इसमें कुछ भी चेंज होगा टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है इसलिए बोला जाता है। एंड होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सिखाया होगा, यदि सिखाया तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलेंगे अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।